हेलो welcome friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है shiskha news यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, इस चैनल पे आपको शिक्षा जगत की सारी न्यूज़ मिलती है। आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि आपको जो है यहाँ पे ऐसी डेली न्यूज़ जो है आपकी नोटिफिकेशन से मिलती रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जो मैं आज आपके लिए न्यूज़ लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ मैं केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय बिहार में जो है एक पदों पे जो इसके आवेदन मांगा था उसकी जो है अब डेट जो है 15 जून तक आगे बढ़ा दी गई है। पहले इसकी डेट जो है 31 तारीख तक रखी गई थी। मैं इसमें फ्रेंड्स मैं आपको पूरा पढ़ के बताता हूँ क्या है पूरा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कृषि केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय ने जो है बिहार ने 13 मार्च 2020 को जो है इसका विज्ञापन जारी करते हुए एक पदों पर जो है अंतिम अंतिम तिथि को बढ़ा बढ़ा दिया था। विश्व विश्वविद्यालय द्वारा जारी नोटिस के अनुसार अब इसके लिए जो आवेदन जो है 15 जून 2020 तक कर सकते हैं और इससे पहले जो ये तारीख रखी गई थी यह रखी गई थी 31 मई तक। इससे पूर्व आवेदन आवेदन की तिथि जो है इससे पहले जो है 17 अप्रैल तक रखी गई 2020 तक रखी गई थी। तो लॉकडाउन था, तो जब तो है लॉकडाउन लगा हुआ था भारत में, तो इससे जो है अब इन्होंने जो है अब डेट जो है वो आगे बढ़ा दी गई है। आगे आगे बात करते हैं इसमें कौन-कौन से पद हैं, कौन-कौन से नहीं हैं। भर्ती विज्ञापन भर्ती विज्ञापन के अनुसार assistant stenographer, jeep driver, tractor driver पे के पदों पर जो है ये भर्ती होनी है। पदों के अनुसार रिक्तियों की संख्या प्रोग्राम असिस्टेंट के लिए जो है वो 20 पद हैं, जबकि जबकि ट्रैक्टर ड्राइवर के 16 पद और अन्य और अन्य पद भी जो है आप जो है इनकी ऑफिशियली वेबसाइट RPCAUS.ac.in पे भी जो जो है आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ आपको उपलब्ध कराया गया ऑनलाइन ऑफिशियल ऑफिशियल जो है इनका नोटिफिकेशन है, आप वहाँ पे जाके जो है अपना इनका अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन के आवेदन के अंतर्गत इससे पहले आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद ही जो है आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। इसके लिए आवेदन किए जाने वाले पद का नाम, उम्मीदवार का नाम, मोबाइल नंबर जैसी सूचनाएं भरनी होगी। रजिस्ट्रेशन के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड लॉगिन करके जो है आपको ऑनलाइन आवेदन के लिए जो है अप्लाई करना होगा। हालांकि उम्मीदवार को ध्यान देना देना चाहिए कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय द्वारा 8 मई 2020 को जारी किया गया नोटिस आयु सीमा गणना पूर्व निर्धारित तिथि 17 अप्रैल 2020 तक की जाएगी। उम्मीदवार से पूर्ण पूर्ण मांगी गई है। तो इसका जो है आपका रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन के बाद पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन के बाद जो है आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपके जो है ईमेल ईमेल आईडी पे और आपका जो है मोबाइल एसएमएस के ज़रिए भी जो है आपको बताया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिर इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो आप हमारे channel shiskha news YouTube channel को जो है सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि हम जो है आपको ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ देते रहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।